Hello friends, welcome back to my channel unique gardening. और फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे इन रंग बिरंगी पत्तियों वाले खूबसूरत से प्लांट कोलियस के बारे में। तो फ्रेंड्स, कोलियस की जो वैरायटी होती है वो एक दर्जन से ज़्यादा होती है। इनकी पत्तियों में जो कलर होते हैं वो और जो इनकी पत्तियों की डिज़ाइन होती है वो 12 से 14 कलर में, 14 डिज़ाइनों में अलग अलग तरीके के अलग अलग पैटर्न की पत्तियों वाले आपको कोलियस पूरे ही मार्केट में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि coliyas plant को हम अपने गार्डन में हमेशा के लिए किस तरह से बना के रखें। वैसे तो फ्रेंड्स, इसको ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं होती है, इसको ज़्यादा fartilizer की भी ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन कुछ टाइम बाद फ्रेंड्स जब हम इसको नर्सरी से परचेस करके लाते हैं तो इसकी जो खूबसूरती है फ्रेंड्स, इसकी पत्तियों की जो डिज़ाइन है, इसकी पत्तियों के जो कलर्स हैं, वो थोड़े दिनों बाद फ्रेंड्स चमक भी फीकी पड़ जाती है और धीरे धीरे करके ये इसका जो पौधा है वो भी मुरझाने लगता है और धीरे धीरे हमारे जो गार्डन है उसमें से कोलियस गायब होने लगता है। तो आज हम इसी सारी प्रॉब्लम्स के बारे में बात करेंगे और फ्रेंड्स मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने जो कटिंग ग्रो करी थी 20 से 25 दिन के पहले, उसकी जो रिजल्ट आया है वो कितने परसेंट रहा है। और आज मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने गार्डन में किस तरीके से कोलियस के प्लांट की पत्तियों का कलर्स और आपके गार्डन में कोलियस को हमेशा के लिए कैसे बनाए रख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं video. और उसके पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स, और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरे नए नए video का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और फ्रेंड्स, अगर video अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी video कैसी लगती है। तो फ्रेंड्स, ये कोलियस के प्लांट हैं और फ्रेंड्स इसमें बहुत सारी वैरायटी देखने को मिलती है। इसकी जो पत्तियों के कलर है और इसकी जो पत्तियों पे डिज़ाइन रहती है, जिसे इस तरह पत्ती के ऊपर जो इस लाइन की डिज़ाइन बनी हुई है और इस तरफ बनी हुई है, तो ये सारी पत्तियां और सारे ही कलर की वजह से हम कोलियस के प्लांट को अपने गार्डन में ऐड करते हैं। फ्रेंड्स, वैसे तो ये पूरे साल भर हमारे गार्डन में बना रहता है, लेकिन कुछ कारणों की वजह से फ्रेंड्स ये हमारे गार्डन से चला भी जाता है, मर भी जाता है कुछ टाइम के बाद में। तो दो प्रॉब्लम होती है फ्रेंड्स इसको कुछ टाइम हमारे गार्डन में लगाने के बाद में। और पहली प्रॉब्लम तो ये होती है फ्रेंड्स कि ये धीरे धीरे करके मरने लगता है। और दूसरी प्रॉब्लम ये होती है फ्रेंड्स कि इसकी जो पत्तियों में चमक रहती है, जब हम इसे नर्सरी से लाते हैं उसकी चमक धीरे धीरे जाने लगती है, पत्तियों का साइज छोटा हो जाता है और पत्तियां पीली पड़ जाती है। तो इसका कारण फ्रेंड्स क्या होता है, इसके बारे में मैं आज आपको बता रही हूँ। तो सबसे पहला कारण तो फ्रेंड्स ये होता है कि जब हम इसे नर्सरी से लेकर आते हैं तो हम इसे जिस मिट्टी में लगाते हैं वो मिट्टी सबसे पहले इसके जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से बनानी चाहिए। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो आप आ, मिट्टी जो भी लें, आपके पास में पीली मिट्टी होती हो या फिर आपके पास में लाल मिट्टी होती हो या फिर काली मिट्टी होती हो, तो उसको आप 25 परसेंट ले फ्रेंड्स। उसके अंदर आप 25 परसेंट वर्मी कंपोस्ट मिलाइए या फिर आप गोबर की अच्छे से जो सड़ी भी हो और बहुत ही पुरानी, डेढ़ या दो साल पुरानी हो, वैसी आप गोबर की खाद मिलाइए इसमें। 25 परसेंट फ्रेंड्स आप इसमें मिला सकते हैं river sand. River sand friend ऐसी क्वालिटी होती है उसमें कि वो पानी को आपके जो प्लांट है उसके पॉट में रुकने नहीं देती है। तो आपके जो कोलियस का प्लांट होता है उसका मरने का एक कारण ये भी हो सकता है फ्रेंड्स कि आपके जो पॉट है उसमें पानी का रुकाव हो रहा होगा और वो जो ड्रेन होल से बाहर नहीं आ रहा होगा, इस कारण से आपके जो प्लांट है उसकी रूट्स वहाँ पर से गल गई हो, इसलिए आपका प्लांट मर सकता है। इसके बाद मैं बात करूँ फ्रेंड्स की 25 परसेंट आप या तो उसमें राइस हस्क मिलाइए या फिर कोकोपीट मिलाइए, क्योंकि फ्रेंड्स इसको जो मिट्टी पसंद होती है वो मॉइस्चर होल्डिंग मिट्टी पसंद होती है कि उसमें नमी बनी रहे लेकिन पानी नहीं होना चाहिए इकट्ठा। तो आप उसमें कोकोपीट या फिर राइस हस्क जरूर मिलाइए जिससे वो पानी को कुछ टाइम होल्ड करके रखे। स्पेशली फ्रेंड्स इसको गर्मी के मौसम में मॉइस्चर वाली मिट्टी पसंद होती है, तो आप ऐसी ही मिट्टी तैयार कीजिए फ्रेंड्स जिसकी मिट्टी पानी को होल्ड करके रखे और इसे फुल टाइम मॉइस्चर प्रोवाइड करें। दूसरी बात फ्रेंड्स की इसे ज़्यादा fartilizer की ज़रूरत नहीं होती है। इसे आप ठंड में शेडी एरिया में रखें फ्रेंड्स तो ये सॉरी गर्मी में आप इसे ठंड इसे फ्रेंड्स आप ठंड में से धूप में रखिए, इसको आप सनलाइट प्रोवाइड कीजिए। ज़्यादा ठंडी का मौसम होता है तो इसे धूप की ज़रूरत पड़ती है फ्रेंड्स, और ज़्यादा गर्मी का मौसम हो फ्रेंड्स तो आप इसे शेडी एरिया प्रोवाइड कीजिए। तो उससे क्या होगा फ्रेंड्स कि इसके जो कलर्स हैं, ब्राइटनेस है, वो नहीं जाएगी और इसकी कलर जो होते हैं एक ही, देखिए मेरे जो प्लांट है वो एक ही है पर उसके ऊपर आप कलर देख सकते हैं फ्रेंड्स कि कितने सारे और कितने डिफरेंट कलर हैं इसके ऊपर। आप देख सकते हैं कि इस जो ब्रांच है इस ब्रांच में अलग लगा है कलर और इसमें आपको अलग लग रहा होगा कलर। और फ्रेंड्स इस टाइप की ये जो पत्ती दिख रही है आपको इसमें अलग दिख रहा है और यहाँ तो और ही ज़्यादा अलग है। तो फ्रेंड्स ये एक ही पौधा है मेरे पास में, आप देख लीजिए मैंने एक ही पौधा लगा रखा है और उसकी अलग अलग ब्रांचेस निकलती जा रही हैं और उसमें अलग अलग कलर आते जा रहे हैं। तो यही स्पेशलिटी होती है कोलियस प्लांट की, जिसकी वजह से हम इसे पसंद करते हैं। तो फ्रेंड्स इस कलर को हम कैसे बनाए रखें, तो इसको मैं फ्रेंड्स हर पंद्रह दिन में एप्सम सॉल्ट देती हूँ। और एक इसको एप्सम सॉल्ट एक चम्मच एक लीटर पानी में। तो मैं फ्रेंड्स ये वाला एप्सम सॉल्ट यूज़ करती हूँ अपने कोलियस के प्लांट के लिए, क्योंकि फ्रेंड्स हम इसकी पत्तियों की जो चमक है उसके लिए ही इसे घर लेकर आते हैं। तो फ्रेंड्स इसके लिए ज़रूरी है कि हम इसकी पत्तियों की चमक को बनाए रखें। तो इसके लिए आपको एप्सम सॉल्ट और एन पी के उन्नीस उन्नीस का जो स्प्रे है इसकी पत्तियों पर हर पंद्रह दिन में करना होगा फ्रेंड्स, जिससे ये आपके गार्डन में चमकदार और खूबसूरत पौधा बन के रह सके। दूसरी बात फ्रेंड कि अगर हम इसे घना और बुशी करना चाहते हैं तो मैंने आपको पहले भी एक वीडियो बनाकर दिखाई थी फ्रेंड्स कि इसमें इसकी पिंचिंग काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है फ्रेंड्स। अगर आप इसको घना और बुशी बनाना चाहते हैं तो आप टाइम टू टाइम इसकी पिंचिंग ज़रूर कीजिए। अगर आप ऊपर से इस तरीके से इसकी पिंचिंग करेंगे फ्रेंड्स तो इसकी नीचे से नई नई ब्रांचेस निकल के आएँगी और ये ज़्यादा ही ब्रांच निकालेगा तो ये बहुत ही ज़्यादा घना और बुशी बन जाएगा। तो मेरे जितनी भी कोलियस की ये फ्रेंड्स कटिंग है और मैं इनकी टाइम टू टाइम पिंचिंग कर रही हूँ। और फ्रेंड्स देखिए इस टाइप की अगर इसमें फ्लावरिंग होने लगती है, ये फ्लावर है तो आप इसके फ्लावर को तुरंत ही निकाल दीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि फ्लावर आने के बाद में ये प्लांट अपनी पूरी एनर्जी फ्लावर को दे देता है और उसके बाद में धीरे धीरे ये सूखने लगता है। तो आप कोशिश कीजिए कि आपके जो कोलियस का पौधा है उसके ऊपर फ्लावर ना बने, क्योंकि एक सबसे ज़्यादा बड़ा कारण होता है कोलियस के मरने का कि वो अपनी फ्लावरिंग के बाद में डेड हो जाता है। तो आप उस पर फ्लावर ना बनने दें। जैसे ही आप देखें कि आपके पौधे पे फ्लावर बन रहे हैं तो आप उसे इस तरीके से पिंचिंग करके तुरंत ही निकाल दें, उसका बड़ा होने का रास्ता ना देखें कि ये बड़ा हो जाएगा तब हम निकालेंगे, तो आप तुरंत ही उसे हटा देंगे। तो फ्रेंड्स आपकी जो प्लांट है उसकी जो सारी एनर्जी है वो अपनी ग्रोथ को बड़ा करने में और पत्तियों को बड़ा करने में, पत्तियों की चमक बढ़ाने में लगाएगा, ना कि फ्लावर को अपनी एनर्जी देगा। तो फ्रेंड्स इसकी जो कटिंग की बात है तो मैं आपको बता दूं कि ये सारी मेरी कटिंग्स है, इसका मैंने एक सेपरेट video भी बनाया था, ये मैं कहीं सर लेकर आई थी फ्रेंड्स। और अब इसके अंदर एक बड़े से प्लांट बन गए हैं, कटिंग ने प्लांट का हाइट ले ली है फ्रेंड्स देखिए। और अब मैं इसको सेपरेट करने वाली हूँ, तो मैं सेपरेट जब करूँगी फ्रेंड्स तो इसकी वीडियो आपके साथ में शेयर करूँगी। तो कोलियस की फ्रेंड कटिंग कभी भी किसी भी मौसम में लग जाती है फ्रेंड्स। तो मैं आपको आज दिखाती हूँ कि मेरी जो कोलियस की कटिंग है वो कितनी ग्रो हुई है और इसका रिजल्ट कैसा रहा है। तो फ्रेंड्स मैं थोड़ा इसमें पहले तो आपको सबसे पहले मैं आप बताऊंगी कि मैंने पानी में भी इसकी कटिंग लगा के रखी थी फ्रेंड्स। तो देखिए मैं आपको निकाल कर बताती हूँ कि मैंने दो या तीन कटिंग इसकी पानी में भी लगाई थी। तो पानी में उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आ पाता है फ्रेंड्स। देखिए इसकी रूट्स निकली तो है पर इतनी नहीं निकली है जितनी की मिट्टी में निकलती है। तो फ्रेंड्स मैं आपको दिखाती हूँ कि मेरी जो मिट्टी वाली जो कटिंग्स के रिजल्ट हैं वो कैसे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स मैं ये वाली कटिंग आपको निकाल कर दिखाती हूँ।
ये मैंने सैंड में लगा रखी फ्रेंड्स, तो देखिए इसकी भी काफ़ी अच्छी कटिंग चल रही है और रूट्स आ रही हैं। तो फ्रेंड्स, आप कोलियस को किसी भी मौसम में, किसी भी सैंड हो या फिर मिट्टी हो या फिर पानी हो, सब में लगा सकते हैं और अपने पौधे को आप साल भर अपने बगीचे में बना के रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको कैसे लगे मेरे कोलियस के प्लांट मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब मत करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स। तो मिलते हैं फिर किसी नई प्लांट की जानकारी के साथ में किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye friends.